Success Mantra. We shape future.
Hello students, this is Gurjant Singh from Success Mantra और मैं लास्ट एट ईयर से Mathematics पढ़ा रहा हूँ बच्चों दिल्ली में। आज हम बात करने वाले हैं CUET के बारे में। CUET पिछले दो सालों से बहुत ज़्यादा चर्चा में है, बहुत ज़्यादा डिस्कशन हो रहा है इसके बारे में कि क्या है ये CUET। बच्चे आज से दो साल पहले तक अपना अच्छा बोर्ड में मार्क्स लाते थे और उसके बेसिस पे उनको दिल्ली यूनिवर्सिटी या और बहुत सारी यूनिवर्सिटी मेरिट बेसिस पे अंडर ग्रेजुएशन में एडमिशन दे देती थी। लेकिन लास्ट ईयर से हम लोगों ने देखा कि मेरिट बेस्ड एडमिशन जो थे दिल्ली यूनिवर्सिटी जो ले रही थी या और बहुत सारी जो यूनिवर्सिटीज ले रही थी वो बंद हो चुके हैं। तो उसके रिप्लेसमेंट में जो चीज़ आई वो क्या था, एंट्रेंस बेस्ड, एंट्रेंस बेस्ड जो आपके क्या होंगे, एडमिशन होंगे। अब उस एंट्रेंस के अंदर, अब एंट्रेंस के अंदर कौन-कौन से सब्जेक्ट्स की बात होगी, क्या-क्या चीज़ें बच्चे को पढ़नी होंगी, क्या एक्स्ट्रा पढ़ना होगा, क्या कम पढ़ना होगा, इन सारी चीज़ों के ऊपर आज हम बात करेंगे। अगर आप ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं तो ये सेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इसको समझिए कि CUET क्या है, हमें कब से इसकी पढ़ाई चालू कर देनी चाहिए, क्यों हमें ये पढ़ना है, क्या हमारा इसका फ़ायदा है, क्योंकि आज के टाइम पे सीबीएसई बोर्ड्स के बाद या जो भी आपका बोर्ड है उसके एग्जाम्स के बाद जो आपको एंट्रेंस की तैयारी करनी है उसके उस, उसी के बेसिस पे आपको कॉलेज की आपकी सीट मिलेगी। विदाउट एंट्रेंस आज की डेट में आपको कॉलेज में एडमिशन नहीं मिल रहा। तो सर हमें अगर बोर्ड्स के बाद कॉलेज के कॉलेज में जाना है, किसी भी अंडर ग्रेजुएशन प्रोग्राम में एडमिशन लेना है, तो हमें क्या करना होता है भैया, CUET के लिए प्रिपेयर करना होता है। सर ये क्या है ये CUET और हमें इसके किस किस सब्जेक्ट की आप बात बताने वाले हो? भैया मैं सिर्फ मैथ्स पढ़ाता हूँ, मैं आज आपको CUET के बारे में बताऊंगा कि ये है क्या, और उसके बाद इस CUET के अंदर जो Mathematics वाला सेक्शन है वो कौन-कौन से कोर्सेज के लिए होगा, क्या उसका मार्क्स पैटर्न होगा, क्या उसका सिलेबस होगा, जो आप ऑलरेडी पढ़ रहे हो उसमें से क्या चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं पढ़ना, क्या एक्स्ट्रा आपको पढ़ना पड़ेगा। एनसीईआरटी के मार्क करा देंगे भैया कि हाँ ये ये चीजें आपको बिल्कुल अच्छे से करनी है और कुछ चीजें एक्स्ट्रा हैं जो आपको उसके अंदर करनी होगी। ये सारी चीजों के ऊपर हम डिस्कशन करने वाले हैं। What is CUET? CUET is basically Common University Entrance Test. Sir कितनी यूनिवर्सिटीज हैं इसके अंदर? यूजीसी के डायरेक्टर ने जो हमें बताया था जब ये स्टार्ट किया था, ये 45 यूनिवर्सिटीज के लगभग इसके अंदर Central universities आ रही थी, और फिर उसके बाद कुछ यूनिवर्सिटीज कॉलेज जो गवर्नमेंट, जो सेमी गवर्नमेंट होती हैं और बहुत सारी गवर्नमेंट एडेड यूनिवर्सिटीज के अंदर आई थी। लेकिन अपने पास जो मेन फोकस बच्चे करते हैं वो दिल्ली यूनिवर्सिटी या और ऐसी बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं जिनकी हम बात करने वाले हैं। भैया CUET के अंदर कुछ सब्जेक्ट्स के कॉम्बिनेशन बनेंगे और उन कॉम्बिनेशंस में से आपको कुछ चीज़ें सेलेक्ट करनी होंगी, लाइक कुछ कुछ जो आप सब्जेक्ट पढ़ रहे हो उन्हीं में से कुछ सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं और उसके बेसिस पे आपका एडमिशन होगा। प्रॉपर CUET का क्या है, उसके ऊपर उसके अंदर से जो मैं बात करने वाला हूं बेटा वो प्रॉपर किसकी करने वाला हूं, Mathematics की करने वाला हूं, ठीक है। तो मैं बात करने वाला हूं CUET के अंदर, CUET के अंदर Mathematics के पोर्शन की। किसकी बात करने वाला हूं भैया? Mathematics के पोर्शन की। Mathematics के अंदर भी दो चीजें हैं, एक है कोर मैथ्स और एक है Applied Maths. अरे भैया ये क्या बोल रहे हो, क्या फालतू की कहानी आपने स्टार्ट कर दी। अरे भैया ऐसा है ना, यही सबसे यही सबसे क्या बोलते हैं, सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग तो आज के टाइम पे यही हुआ पड़ा है कि ये कोर क्या है और ये अप्लाइड क्या है। प्रॉपर तरीके से आराम आराम से इनके ऊपर बात करेंगे कि कोर मैथ्स का सिलेबस क्या है, Applied Maths का सिलेबस क्या है। अगर बच्चा Applied Maths इस टाइम उसके पास है तो वो आगे Applied Maths ऑप्ट करे और उसके अंदर उसकी तैयारी कैसे होगी। अगर वो कोर मैथ्स का स्टूडेंट है तो वो उसके अंदर तैयारी उसकी कैसे होगी। ये सारी बातें हम आज की क्लास, आज के इस सेशन के अंदर करने वाले हैं प्यारे बच्चों। देखिए CUET, CUET की तैयारी कब से चालू कर देनी चाहिए? मेरे अकॉर्डिंग CUET की तैयारी बच्चे को ट्वेल्थ में आते ही स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि उसको पता है कि भैया सिर्फ मेरिट से तो नहीं होने वाला, मेरिट के बाद उसको एंट्रेंस दे के कॉलेज में और फिर जाना है। लेकिन भैया हमने तो नहीं करी अभी तक, अभी तक तो हम लोग सिर्फ बोर्ड ही पढ़ रहे थे, हमारे तो प्री बोर्ड भी हो गए। अब प्री बोर्ड के बाद हमें लग रहा है कि पहले बोर्ड कर लेते हैं, ये CUET वाला पंगा बाद में लेंगे। भैया आपका जो डर है, आपकी जो चिंताएं आशंकाएं हैं वो सब जायज हैं। हम आपकी बातों पे फूल चढ़ाते हैं कि बिल्कुल सही आप सोच रहे हो, क्योंकि हम भी सात आठ साल से मैथ्स ही पढ़ा रहे हैं और बच्चों के बीच में ही रहते हैं, तो हमें पता है इस टाइम पे बच्चे का जो माइंडसेट होता है वो होता है कि भैया जो पहले बोर्ड पढ़ रहा हूँ वो पढ़ने दो ना यार, आप ये नई बात बता रहे हो। तो सुनो, बोर्ड का जितना है सिलेबस के अंदर उतना तो CUET के अंदर है ही है, तो अपने को कुछ एक्स्ट्रा नहीं जान जाना, जितना हम पढ़ रहे हैं उसी के अंदर एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है ताकि हमारा CUET का बेस भी साथ-साथ बनता रहे। और इस बार तो बहुत अच्छा हो गया है बोर्ड के पैटर्न में भी कि बोर्ड के पैटर्न के अंदर भी स्टार्टिंग का जो सेक्शन ए बना दिया वो 20 मार्क्स का सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यू बना दिया। तो अगर हम एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो वो बेसिकली हमारा बोर्ड्स में भी हेल्प कर रहा है और CUET के अंदर भी हेल्प कर रहा है। चलो सर, अब थोड़ा सा तो हमें समझ आ रहा है कि अरे यार बोर्ड के साथ साथ पढ़ना तो कॉम्पिटेटिव का भी पड़ेगा, नहीं तो कॉलेज में एडमिशन तो नहीं हो रहा भाई। जी डन, तो हम लोग का मन बन गया है सर कि CUET तो हम लोग पढ़ने वाले हैं, मैथ्स के साथ साथ बोर्ड के साथ साथ हम करें क्या, और बस ये बता जाओ। सुनो सर, उसके लिए आपको पहले कोर्स आपका पता होना चाहिए कि आपको कोर्स क्या कौन सा करना है, कौन कौन से कोर्सेज हैं ऐसे जो मैं सोच रहा हूं और मैं सोच रहा हूं कि बिना मैथ्स कर लूंगा तो ये आपकी बेवकूफी हो जाएगी। कुछ कोर्सेज और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोर्सेज कॉमर्स के और साइंस के ऐसे हैं जिनके जिनमें Mathematics कंपलसरी है।
बिना मैथ्स की तैयारी किए आप उसके एडमिशन का प्रोसेस का हिस्सा बन ही नहीं सकते। तो सर वो कौन कौन से कोर्सेज हैं, क्या आप लिस्ट लाए? अरे यार तुम्हारे लिए आए हैं भैया, सब लेके आए तुम्हारे लिए। इधर देखो, ठीक है ना, जान छोड़ के सब मांग लेना, बस वो पहले किसी ने मांग लिए, ठीक है ना। तो बीकॉम ऑनर्स दिल्ली यूनिवर्सिटी का एक बड़ा फेमस कोर्स है बीकॉम ऑनर्स या बीकॉम, ठीक है, इसमें मैथ्स कंपलसरी है। हालांकि बीकॉम के अंदर अकाउंटेंसी भी आप ले सकते हो मैथ्स की जगह, बट बीकॉम ऑनर्स में Mathematics कंपलसरी है, पहली बात। दूसरी बात BMS, bachelor of management studies, जो कि आपने सुना होगा, पहले डी यू जैट के अंदर था, अब सी यू, CUET के अंडर है, जो कि बहुत लाइक बच्चे पागल हैं इसके लिए कि हाँ जैसे शाहरुख खान की हाइप होती है ना, वैसे ही बी एम एस की हाइप है बच्चों के अंदर, पढ़ने वाले बच्चों के अंदर, तुम्हारी बात नहीं हो रही थी, ठीक है ना। तो बी एम एस मतलब एक बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज, बच्चों सर्च करना, सुखदेव कॉलेज ऑफ बिजनेस है इसमें, और बहुत अच्छी प्लेसमेंट्स हैं बच्चों की। तो इसकी अगर लिए अगर आपको एडमिशन करना है तब भी आपको Mathematics पढ़ना जरूरी है भैया। इसी के अंदर बीबीए है। बीबीए जो है ना, ये एफआईए वाला है, ठीक है ना, यहाँ पे लिखा नहीं है, चलो इतना काम मैं आपके लिए कर देता हूँ। एफआईए इसको बोलते हैं फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग, ठीक है ना, बीबीए, ये भी डी यू जैट के अंडर ही आता था। उसके बाद बिजनेस इकोनॉमिक्स, वोकेशनल कोर्सेज हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, ये सब दिल्ली यूनिवर्सिटी के कोर्सेज बता रहा हूँ मैं, जिनके अंदर Mathematics कंपलसरी है वो वाले कोर्सेज। आप चाहो तो इसका बहुत सुंदर सा मेरे साथ ही स्क्रीनशॉट ले सकते हो और वॉलपेपर लगा सकते हो भाई, ठीक है ना। Software development, web designing, BA honours economics, BA honours economics arts का कोर्स है भैया, इसको ह्यूमैनिटीज वाले बच्चे भी करते हैं, साइंस वाले बच्चे भी करते हैं और कॉमर्स वाले बच्चे भी करते हैं। और आपको जान के ये अति हर्ष होगा कि ये मैथ्स के बिना नहीं हो सकता, इसके लिए भी अपने को Mathematics पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। और इसके बाद बीए ऑनर्स, नहीं बीए नहीं होगा, ये बीएससी ऑनर्स कंप्यूटर साइंस होगा, BSc honours chemistry, physics, polymer science, electronic science, ये सारा कुछ। बीएससी ऑनर्स इंस्ट्रूमेंटेशन, अरे ये म्यूजिक नहीं है भाई, मेरे को लग रहा होगा इंस्ट्रूमेंटेशन का मतलब तबला बजाना सिखाएंगे, अरे ऐसा कुछ नहीं होता। पढ़ना इस कोर्स के बारे में भी अच्छा कोर्स है, साइंस वाले बच्चे करते हैं। Applied physical science, BSc honours maths, obviously sir जब आप बीएससी ऑनर्स मैथ्स की बात कर रहे हो तो इसमें तो आपको Mathematics चाहिए ही होगा। BSc honours stat, BSc mathematical science और ये बीटेक। ये बीटेक कहाँ से आ गया दिल्ली यूनिवर्सिटी में? अरे है भैया, है है भाई, है, सब बता के जाएगा, ठीक है ना। CIC, cluster of innovation centre, एक ऐसा एक जगह है दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर ही, ठीक है ना, जिसके अंदर, जिसके अंदर क्या होता है, जिसके अंदर बीटेक भी होती है, लेकिन उस बीटेक का नाम क्या है, information technology and mathematical science, जिसकी सीट्स बहुत कम है। लेकिन इसका जो एडमिशन के अंदर जो सब्जेक्ट उनको चाहिए वो चाहिए मैथ्स प्लस जीटी, जनरल जो इन्फॉर्म जो जीटी का एग्जाम होता है ना, जिसके अंदर जनरल चीज़ें आती हैं लाइक इंग्लिश, आपका जनरल अफेयर अवेयरनेस, ये सारी चीज़ें, तो एक वो एग्जाम वो रहता है CUET के अंदर, जिसके ऊपर आज तो मैं बात नहीं कर रहा हूँ, तो मैथ्स तो रहता ही रहता है, इसकी बात हम ज़्यादा जरूरी करने वाले थे। तो बेटा ये था एक चीज़ जिससे समझ में आ जाए कि हाँ अगर मैं इनमें से कोई कोर्स की बात कर रहा हूं तो इसमें मैथ्स कंपलसरी है। इसके अलावा बहुत सारे कोर्सेज ऐसे भी हैं जिनमें आप मैथ्स को लेके चल सकते हो, मतलब जो भी वहां बोलेगा कि आप लिस्ट बी का सब्जेक्ट ले लो तो उसके अंदर मैथ्स तो हो ही सकता है, ठीक है ना। तो अगर आपके पास इलेवन ट्वेल्थ में Mathematics है, बेसिकली ट्वेल्थ क्लास में Mathematics है, तो मेरे अकॉर्डिंग आपको CUET में मैथ्स जरूर लेना चाहिए, चाहे वो Applied Maths हो या चाहे वो कॉमर्स मैथ्स, कोर मैथ्स हो, ठीक है जी। तो अब बात कर लेते हैं सर फटाफट बिना टाइम सब खराब किए कि इसका सिलेबस क्या होने वाला है। कोर्सेज तो समझ में आ गए, सिलेबस क्या होने वाला है। और मैं एक आध टॉपिक या दो टॉपिक लास्ट में कराऊंगा भी जरूर कि आपको समझ में आए कि आप जो आप पढ़ रहे हो, जो मुझसे पढ़ रहे हो, वो आपको कितना समझ में आ रही है चीजें, या क्या जो आप ऑलरेडी इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ते आ रहे हो और CUET की प्रिपरेशन में डिफरेंस क्या रहने वाला है, क्या वो चीजें रहेंगी जो हमने अभी तक बोर्ड के अकॉर्डिंग नहीं पढ़ी, बोर्ड्स के अकॉर्डिंग, और CUET के लिए वो हमारे लिए, मतलब वो ऐसा होगा ना कि बेसिकली आप एक मैट्रिक्स का इन्वर्स निकाल रहे हो तो आपको सबको पता है छः पाँच पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आना है जी, और उसमें ढाई पेज भर के आएंगे। लेकिन अगर मैं कहूँ कि मैं ये काम सिर्फ तीन लाइन्स में करा सकता हूँ, मतलब शॉर्ट ट्रिक कुछ हम बना लेंगे, चीजें तो वैसी ही रहेंगी लेकिन उनको सॉल्व करने का तरीका बदल जाएगा, ठीक है ना। तो बात करते हैं सिलेबस की, आइए फटाफट। उससे पहले एक नोट आ गया। नोट क्या कह रहा है? नोट बता रहा है पेपर के पैटर्न के बारे में। चलो फिर पैटर्न की बात पहले कर लेते हैं यार, हमने कौन सा कसम खा ली थी कि नहीं भैया सिलेबस की पहले करेंगे, ठीक है ना। आ जाओ भैया पैटर्न समझो। देखो ऐसा है, पेपर के अंदर दो सेक्शंस होंगे, इसको ध्यान से समझना भाई, अभी तक आपने कुछ अच्छे से समझा नहीं समझा, इसको बहुत ध्यान से दिमाग में डाल लेना। सेक्शन ए और सेक्शन बी, ठीक। सेक्शन ए के अंदर 15 क्वेश्चंस होने वाले हैं और ये सारे के सारे क्वेश्चंस कंपलसरी हैं, ये सारे के सारे क्वेश्चंस कंपलसरी हैं। मतलब अगर आप इनमें से कोई क्वेश्चन नहीं करते हैं तो ये आपका नुकसान है, वो काउंटिंग में आएगा, ओके। और सेक्शन बी के अंदर बच्चों 35 क्वेश्चंस हैं, लेकिन इन 35 क्वेश्चंस में आपको सारे नहीं करने, आप मैक्सिमम 25 क्वेश्चंस ही इसके अंदर करके आओगे, मतलब आपको 25 ही क्वेश्चंस इसमें अटेम्प्ट करने हैं। हर सही जवाब पर आपको मिलेंगे 5 नंबर और गलत जवाब देने पर आपका 1 नंबर कम हो जाएगा। लाइक करेक्ट आंसर पे प्लस फाइव, रॉन्ग पे माइनस वन। बिना अटेम्प्ट करो उसमें कुछ नहीं होता, उसमें जीरो जीरो होता है, ना कुछ बढ़ेगा ना कुछ कम होगा।
अब सर इसको अगर आप नोट को पढ़ें अच्छे से तो आपको समझ में आएगा कि there will be one question paper which contain two section, that is section A and section B. लेकिन सेक्शन बी के अंदर उन्होंने बी वन और बी टू की बात करी है, अब मैं इसके बारे में भी बताऊंगा। Section A will have 15 questions, okay, both covering. सुनो ये क्या बोल दिया, देखो भैया दो तरीके की अलग-अलग मैथ्स है, इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। दो अलग-अलग तरीके की मैथ्स है, एक है कोर मैथ्स और एक है Applied Maths. Sir core maths और Applied Maths का ऐसा नहीं है कि दोनों का सिलेबस बिल्कुल ही अलग-अलग है, ऐसा नहीं है। काफी टॉपिक्स कॉमन हैं। जो कॉमन टॉपिक्स हैं उसमें से सेक्शन ए के जो 15 क्वेश्चन हैं वो दोनों बच्चों के लिए, चाहे उस बच्चे ने कोर मैथ्स लिया है या फिर उस बच्चे ने Applied Maths लिया है, वो दोनों के लिए सेम होंगे। वो 15 के 15 क्वेश्चन दोनों के लिए सेम है, दोनों को करने हैं, दोनों के लिए कंपलसरी है, उसका सिलेबस दोनों का बच्चों सेम होगा। डन। अब रही बात सेक्शन बी की, तो सेक्शन बी के अंदर एक बी वन हो गया और एक बी टू हो गया। बी वन का मतलब जो कोर मैथ्स वाले बच्चे होंगे वो वाला, वो ये वाला पार्ट सॉल्व करेंगे और इन 35 क्वेश्चंस में से सिर्फ 25 ही सॉल्व करेंगे। जो Applied Maths वाले हो गए इसके अंदर भी 35 क्वेश्चंस होंगे जिसके, जिसके बीच में वो खाली 25 क्वेश्चंस ही करने वाले हैं। और इन दोनों का सिलेबस का कुछ पार्ट अलग-अलग है, सारा तो इसमें भी अलग-अलग नहीं है, लेकिन हाँ वो सेक्शन अलग-अलग है, तो इसका मतलब उन्होंने अलग-अलग कर दिया है कि भैया कोर वाले सेक्शन बी का ये वाला पार्ट करें और कोर वाले अप्लाइड वाले दूसरा पार्ट करें। कुछ पार्ट्स उसके अंदर भी कॉमन है, जो पार्ट अलग-अलग हैं वो भी हम बताएंगे, जो पार्ट सेम है वो भी बताएंगे, और कंपलसरी वाले जो पार्ट हैं उसके अंदर जो कॉमन रीजन है वो भी भैया आपको बता के जाएंगे, कोई चिंता वाली बात नहीं है, बस इसको अच्छे से समझते रहो। तो सर यहां पर क्या है, which will compulsory for all, जो पहला सेक्शन होगा वो कंपलसरी होगा। Section B one will have 35 questions of mathematics, out of which 25 questions need to be attempted, and same for, uh, section B2, but section B2 will be from purely from Applied Mathematics, और जो सेक्शन B1 है it will be from core mathematics. Okay, तो ये थी कहानी कोर मैथ्स और Applied Maths की। क्लियर हो गई बात? जी सर, अपने को तो बात हो गई क्लियर। आगे आओ, अब मेन बात आई कि सर सिलेबस क्या है। तो ये तो हमने बता ही दिया आपको कि सेक्शन ए के अंदर 15 क्वेश्चंस हैं और वो सारे के सारे क्वेश्चंस क्या हैं भैया, कंपलसरी हैं। और सेक्शन बी के अंदर कोर मैथ्स के अंदर भी 35 क्वेश्चन है, Applied Maths के अंदर भी 35 क्वेश्चन है, लेकिन आपको इसमें से भी कोई 25 करने हैं और इसमें से भी कोई 25 करने हैं भैया। ओके, ये पार्ट आ गया इंपॉर्टेंट। ठीक, कॉपी पेन लेके बैठ जाओ भैया आप, ठीक है ना। करना क्या है देखो, सेक्शन ए के अंदर आप सब लोगों को ऑब्वियसली अगर ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हो, मैं कोर मैथ से थोड़ा सा रिलेट करूंगा क्योंकि मैं वही पढ़ा रहा हूँ इतने सालों से, ठीक है। तो इसके अंदर जो पहली यूनिट है जिसको उन्होंने अलजेब्रा बोला है, तो अलजेब्रा अपने लिए ट्वेल्थ क्लास में चैप्टर नंबर थ्री है बेटा, मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट अपने लिए चैप्टर नंबर फोर है, ठीक है। तो इसके अंदर अपने को चैप्टर नंबर थ्री और चैप्टर नंबर फोर, ये दो चैप्टर्स करने हैं पूरे, कटा कुछ नहीं है। जो आपका बोर्ड के सिलेबस के अंदर भी कुछ चीजें डिलीटेड हैं, CUET के अंदर डिलीटेड नहीं होंगी। बेसिकली अगर वो अभी आप बोर्ड में नहीं पढ़ रहे और आपको CUET की प्रिपरेशन करनी है तो भैया वो सारे टॉपिक्स हम आपको पढ़ाएंगे जो आपने बोर्ड्स के लिए छोड़ दिए थे। ओके हो गई बात जी सर। इसके अंदर टॉपिक कौन कौन से sir? Matrices and types of matrices, equality, transpose, symmetric, ये सारी चीजें, फिर डिटर्मिनेंट की सारी चीजें, ठीक है सर। उसके बाद आ जाओ चैप्टर नंबर फाइव पे। चैप्टर नंबर फाइव क्या था? कॉन्टिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी। लेकिन इसके अंदर कहीं पर कॉन्टिन्यूटी लिखा हुआ है क्या? नहीं सर, कॉन्टिन्यूटी नहीं लिखा हुआ। बेसिकली सेक्शन ए जो है, सेक्शन ए जो है उसके अंदर कॉन्टिन्यूटी नहीं है, लेकिन सर हायर ऑर्डर डेरिवेटिव्स हैं, बेसिकली डिफरेंशिएशन है। Tangents and normals, increasing decreasing और मैक्सिमम मिनिमम, ये तीनों टॉपिक किसके अंदर पढ़ते हो? तो आप A O D, applications of derivative, chapter number six, ठीक है सर। टेंजेंट्स एंड नॉर्मल्स तो बोर्ड के सिलेबस से कटा कटा हुआ डिलीट है, उड़ा दिया है, कोई बात नहीं यार, उड़ा दिया तो उड़ा दिया, लेकिन इन्होंने तो रखा हुआ है CUET वालों ने, तो अपने को पढ़ना तो पड़ेगा भाई साहब, ठीक ठीक है जी। अब बात करो चैप्टर नंबर सेवन की, दैट इज इंटीग्रेशन। तो इंटीग्रेशन इनडेफिनेट भी है, डेफिनेट भी है, सारा कुछ है, ओके जी। उसके बाद क्या है? एप्लीकेशंस ऑफ इंटीग्रेशन, तो मतलब चैप्टर नंबर एट भी है। ये वो चैप्टर्स हैं जो दोनों को पढ़ने हैं, जो कोर मैथ्स वालों को भी पढ़ने हैं और अप्लाइड मैथ्स वालों को भी पढ़ने हैं भैया। उसके बाद बात करेंगे डिफरेंशियल इक्वेशंस की। ये this is your chapter number nine, ये भी कंप् हाँ इसमें खाली वेरिएबल सेपरेबल तक आ रहा है। देखो इसके अंदर दो चीजें CUET के अंदर नहीं है, सेक्शन ए के अंदर नहीं है, सेक्शन बी के अंदर तो है, सेक्शन ए के अंदर नहीं है। कौन कौन सी सर? जो आप डिफरेंशियल इक्वेशंस को सॉल्व करते थे ना, तो वहां पे तीन मेथड्स होते थे, एक वेरिएबल सेपरेबल, एक होमोजीनियस और एक लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। तो इसके अंदर होमोजीनियस और लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन की बात नहीं करी, सिर्फ और सिर्फ वेरिएबल सेपरेबल तक ही आएगा। और उसके बाद chapter number ten, that was vectors और वो सारी चीजें सेक्शन ए के अंदर नहीं है, मतलब अप्लाइड मैथ्स वालों का और कोर मैथ्स वालों का ये सिलेबस कॉमन है, जिसमें chapter number fifteen is probability distribution का मतलब चैप्टर नंबर थर्टीन, सॉरी, ठीक है ना, जो लास्ट चैप्टर है आपका ट्वेल्थ क्लास की, ट्वेल्थ क्लास की बुक में। तो ये वो पार्ट्स हैं बच्चों जो सबको पढ़ने हैं सेक्शन ए के लिए, पंद्रह क्वेश्चंस के लिए। बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया। अब सर बात करते हैं इसके आगे की। देखिए देखिए अभी और भी है, है ना, एक्सपेक्टेड वैल्यू, ये चैप्टर नंबर थर्टीन है, वेरिएंस, स्टैंडर्ड डेविएशन, ये अच्छा इसके अंदर एक बात और सुनना, वेरिएंस जो है ना वो बोर्ड के अंदर नहीं है, लेकिन CUET के अंदर है, पढ़ना तो अपने को पड़ेगा। भाई साहब CUET के पेपर में आ गया तो क्या उनको क्या बोलेंगे कि बोर्ड में नहीं पढ़ाया था सर, हमारा तो जो ट्यूशन वाले टीचर थे ना सर, और स्कूल वाले जो मास्टर जी थे, मैडम जी थे, उन्होंने पढ़ाया नहीं था तो इसलिए हम करके नहीं आएंगे। अरे भैया ऐसा नहीं होता, CUET के सिलेबस में है तो आपको ये चीजें एक्स्ट्रा बोर्ड के बाद या बोर्ड के साथ साथ टाइम निकाल के पढ़नी है, जिसकी प्रिपरेशन हम आपको करवाएंगे भाई। बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, ये भी आपके बोर्ड के सिलेबस में नहीं है, लेकिन ये आपको करना पड़ेगा, आ, करवाया जाएगा। एलपीपी की बात करें तो एलपीपी के अंदर बोर्ड के सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ पहली एक्सरसाइज है, जो उन्होंने बोला कि लैंग्वेज बेस्ड प्रॉब्लम्स हैं वो आपको नहीं करनी इस साल के लिए, लेकिन यहां पर आपको कोई रिलैक्सेशन नहीं मिला है, यहां पर आपको सारे ही पार्ट करने हैं और अच्छे से करने हैं। तो ये है आपका सेक्शन ए का सिलेबस जिसकी आपने बात करी यहाँ पर। उम्मीद करता हूं ये बातें आपको समझ में आ रही हैं, दिमाग में बस रही हैं कि सर दो पार्ट्स हैं, एक में पंद्रह क्वेश्चन, एक में पैंतीस क्वेश्चन, पंद्रह के पंद्रह करने हैं, पैंतीस में पच्चीस करने हैं। पंद्रह वाले के अंदर ये टॉपिक्स हैं जिनको हमें प्रिपेयर करना है और ये जो टॉपिक्स हैं वो कोर और अप्लाइड दोनों के बच्चों को अच्छे से कवर करना पड़ेगा। ओके सर, डन हो गई बात। ये है सेक्शन बी वन। तो सेक्शन बी वन अपना एक एक करके समझेंगे। पहले हम लोग समझेंगे कोर मैथ्स वालों का, जिन जो बच्चों का जिन को, अच्छा कोर मैथ्स क्या है सर? देखो ना, आप लोग अपने चैप्टर से प्रिपेयर कंपेयर कर लो। Applied Maths का मतलब जिसके अंदर आपने annuities, loan schedule, boat system ऐसे क्वेश्चंस किए होंगे। अगर आपने ऐसा कुछ नहीं पढ़ा ट्वेल्थ क्लास के अंदर तो ऑब्वियसली आपके पास जो मैथ्स है उसको कोर मैथ्स बोलते हैं भाई। अगर आपके मैथ्स के अंदर आपने पढ़ा है relation function, matrices, determinant, continuity, differentiability, AOD, integration, AOI, vector, three D, LPP, differential equation रह गया था और प्रोबेबिलिटी। अगर आपने ये चैप्टर्स पढ़े हैं तो आपके पास कौन सी मैथ्स है भैया? कोर मैथ्स है। ओके, तो बात करते हैं कोर मैथ्स की। तो इसके अंदर देखो, this is our chapter number one, लेकिन इसको समझना बहुत ध्यान से, और इतने ध्यान से कि मतलब क्या ही बोलूं तुम्हें इसके बाद। Types of chapter number one के अंदर टाइप्स ऑफ रिलेशन जो आप पढ़ते आ रहे हो, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव, इक्विवेलेंस, ये है, हम बोर्ड के अंदर भी पढ़ रहे हैं, इसके अंदर भी पढ़ेंगे। लेकिन इसके अंदर जो हम एक्स्ट्रा पढ़ेंगे, सुन लेना इस बात को ध्यान से, हम पढ़ेंगे इसके अंदर नंबर ऑफ जिसका एग्जाम में मुझे क्वेश्चन दिखे हैं, ठीक है ना, नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस, ये चीजें हम एक्स्ट्रा पढ़ेंगे, ठीक है ना। इसी तरीके से number of symmetric relation, number of maximum equivalence relations, ये सारी बातें हम करेंगे। और ये अच्छा, ये टॉपिक मैं आपको लास्ट में पढ़ा के जाऊंगा आज, ठीक है ना। इस लेक्चर के बाद, इसी लेक्चर के एंड में मैं आपको ये पढ़ा के जाऊंगा सारे फॉर्मूले कि कैसे कैसे कौन कौन सी चीजें आती हैं, और एक दो चीजें मैट्रिसेस के अंदर कि मैट्रिसेस का शॉर्टकट तरीके से इनवर्स कैसे निकाल सकते हैं या डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं, ये बातें हम आपको बता के जाएंगे, ठीक है ना, कुछ नहीं रखेंगे। अच्छा, यहाँ पे देखो वन वन और ऑन टू फंक्शन जो है ये तो आप पढ़ ही रहे हो, लेकिन रंग बदल देते हैं, लेकिन यहां के बाद composite function, inverse of a function, binary operation, ये सारी चीजें तो सर सीबीएसई वाले मना कर रहे हैं या कोई भी बोर्ड हमारा क्या कर रहा है, मना कर रहा है, लेकिन CUET वाले भैया पूछ रहे हैं। तो इनकी प्रिपरेशन हम आपको अच्छे से इस कोर्स के अंदर, CUET कोर्स के अंदर कराएंगे, ताकि अगर यहां से कोई क्वेश्चन उठता है तो बच्चे की प्रिपरेशन में कोई कमी ना रह जाए, जो कि आएंगे ऑब्वियसली जब सिलेबस में है तो आएंगे क्वेश्चंस। तो ये वो टॉपिक्स हैं जो बोर्ड के अंदर कवर नहीं हो रहे और अपने को अच्छे से कवर करने हैं। ये बाइनरी ऑपरेशन तो खाली पता नहीं कितने सालों से सिर्फ एनसीईआरटी की किताबों में लिखा हुआ है, पूछ कुछ नहीं रहे, कितने सालों से ही कटा हुआ है ये, लेकिन इसके अंदर ये आएगा, CUET के अंदर ये आएगा। अच्छा, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के अंदर भी अपने को इस साल के सिलेबस में क्या दे रखा है, खाली प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच और डोमेन रेंज। उसके बाद उन्होंने बोल रखा है ज्यादा एक्स्ट्रा चीजें आपको नहीं करनी, लेकिन इसके अंदर भैया सब कुछ करना है, प्रॉपर्टीज भी आपको करनी है। ठीक है सर, कुल मिला के समझ में आ रहा है कि पढ़ना पड़ेगा। अगर ये फीलिंग आ गई है तो सही जा रहे हो आप, ठीक है। अगर अभी नहीं आई है तो फिर थोड़ा देर और इसको देखो, आ जाएगी लास्ट तक। आगे जाओ, मैट्रिसेस, मैट्रिसेस के अंदर ये सारी चीजें ही हम लोग पढ़ रहे हैं बस। हम क्या नहीं पढ़ रहे हैं सर, हम लोग हम लोग हम लोग ये नहीं पढ़ रहे हैं, कॉन्सेप्ट ऑफ ये वाली चीज, ठीक है ना, ये हम लोगों ने फिलहाल के इस साल के सिलेबस में छोड़ रखी है बोर्ड के लिए, लेकिन CUET में अपने को पढ़नी पड़ेगी, वो हम पढ़ाएंगे भैया, ठीक है। डिटर्मिनेंट्स, डिटर्मिनेंट्स के अंदर भी प्रॉपर्टीज वाले क्वेश्चन देखो ना, डिटर्मिनेंट्स यहाँ पे ये, ये अरे भाई साहब ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज मानते हैं हम इसको, ठीक है ना, और ये अपने इस साल, इस साल के सिलेबस से कटी हुई है, लेकिन CUET के अंदर ये चीजें आ रही हैं बच्चों, ठीक। आगे बढ़ते हैं, कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी कंप्लीट आएगा, जो चीजें सिलेबस में कटी हुई थी like Rolle's theorem, Lagrange mean value theorem, ये सारी चीजें जो इस बार आप नहीं पढ़ रहे हो, ये सारी चीजें भी आपको पढ़नी है, ये सारी चीजें भी अपने सिलेबस में हैं। Similarly for AOD, applications of derivative, applications of derivative के अंदर रेट ऑफ चेंज तो आप पढ़ ही रहे हो, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग तो आप।
ठीक है, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग तो आप पढ़ ही रहे हो, लेकिन टेंजेंट एंड नॉर्मल आप नहीं पढ़ रहे, अप्रॉक्सीमेशंस आप नहीं पढ़ रहे, टेंजेंट एंड नॉर्मल अप्रॉक्सीमेशंस, ये जो चीज़ें आप नहीं पढ़ रहे ये भी इसके अंदर हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें अपने को करनी ही पड़ेगी। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं इंटीग्रेशन की। तो इंटीग्रेशन के अंदर भी सारी चीज़ें हमारे सिलेबस में हैं भाई, कुछ ऐसा नहीं है जो अपने को नहीं पढ़ना है। एप्लीकेशंस ऑफ इंटीग्रेशन के अंदर भी बोल रखा है कि सिर्फ सिंपल कर्व के अंदर जो एरिया आएगा वो अपने को करना है बोर्ड के लिए, लेकिन इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है, अपने को सारा ही करना है। ठीक, तो बहुत सारा सिलेबस इकट्ठा होता जा रहा है जो बोर्ड के बाद भी करना पड़ेगा। और बोर्ड के बाद टाइम कितना बचेगा, सिर्फ एक महीना या सवा महीना। तो उससे अच्छा सर थोड़ा थोड़ा आज से करना शुरू कर देते हैं, है ना भाई। तो <clears throat> इसलिए ये पर्पस समझाने का आपको ये है कि यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो एक्स्ट्रा भी आपको करनी है, तो आप इसके बारे में थोड़ा सोचो, समझो, विचारो और तैयारी चालू करो ताकि आप अच्छे किसी कॉलेज में पहुंच पाओ और हमारी तरह बढ़िया मौज कर पाओ कॉलेज में। ठीक है जी। डिफरेंशियल इक्वेशन, अच्छे कॉलेज का मतलब बहुत बढ़िया होता है भैया, खराब कॉलेज का मतलब क्या ही बताएं आपको। डिफरेंशियल इक्वेशन, डिफरेंशियल इक्वेशन के अंदर भी सब कुछ आएगा भाई, ठीक है। जो चीज़ें कटी हुई हैं वो भाई सारी चीज़ें भी आएंगी, जैसे कि फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन आपका सिलेबस से कटा हुआ है बोर्ड के अंदर, लेकिन वो इसके अंदर आएगा। वेक्टर्स के अंदर भैया स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट आपका सिलेबस से हटा रखा है सीबीएसई वालों ने, लेकिन इसके अंदर आएगा। यहाँ पर एक बात, एक चीज़ के ऊपर मैं बात करना चाहूँगा, बड़े दिल से बात करना चाहूँगा। एक चीज़ के ऊपर हम बात करेंगे जो बहुत दिल से करेंगे, वो क्या है कि सर थ्री डी के अंदर इस बार सिर्फ लाइंस है सिलेबस में, प्लेन्स नहीं है। और वो प्लेन्स बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक था, उसके अंदर बहुत मुश्किल मुश्किल क्वेश्चन बनते थे, अच्छे क्वेश्चन बनते थे, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनते थे, लेकिन इस बार टीचर भी खुश हैं और बच्चे भी खुश हैं कि वाह इससे तो पीछा छूट गया। लेकिन लेकिन जो ये वो सन्नाटा है ना, वो आंधी से पहले वाला सन्नाटा है, मतलब समझ रहे हो। अब तुमने पढ़ा नहीं, बोर्ड CUET के अंदर यार है, तो मतलब पढ़ना तो पड़ेगा। तो यहाँ पर प्लेन्स पूरा का पूरा आ रहा है बच्चों, जिसकी अपने को तैयारी करनी है एकदम धमाकेदार तरीके से। ठीक है जी, आगे बढ़ जाते हैं। लीनियर प्रोग्रामिंग, ये मैंने पहले ही बताया, पूरा सिलेबस आ रहा है, ठीक है, इसके अंदर कुछ कटा नहीं है। प्रोबेबिलिटी के अंदर भी भाई सब कुछ आया रहा है। जो लास्ट ईयर एक्सरसाइज छोड़ देते हो ना कि ये हम नहीं पढ़ते जी बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन, हम नहीं पढ़ते जी बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, हम नहीं पढ़ेंगे जी वेरिएंस, भाई साहब ये देख लो सब पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। ये आपका सिलेबस है बच्चों CUET का, जो कि काफी टॉपिक्स ऐसे हैं, काफी टॉपिक्स ऐसे हैं जो आप बोर्ड के अलावा पढ़ोगे, लेकिन घबराने का तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना।
आपको ये सारे टॉपिक्स अलग से कराए जाएंगे। इसके अलावा अलावा भी कुछ चीज़ें हैं, देखो जो सिलेबस में आता है ना बच्चे, वो तो आपको पढ़ना ही पढ़ना होता है, लेकिन इसके अलावा काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से देखते हैं कि हाँ यार ये सिलेबस के अंदर तो कहीं लिखा नहीं था, लेकिन इसके ऊपर क्वेश्चन डाल दिया गया। तो यहाँ पर रोल पैदा होता है हमारे जैसे टीचर्स का या गाइडेंस का, मेंटोरशिप का, कि वो आपको टीचर्स बता पाते हैं कि यार ये देखो ना, ये टॉपिक के अंदर तो कहीं नहीं लिखा हुआ, लेकिन इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ये बेटा ये फलाना फलाना टॉपिक है, इसकी भी हम प्रैक्टिस कर लेंगे ताकि अगर गलती से दोबारा आ जाए तो अपना इसकी तैयारी कर पाए। हालांकि अपने पास अभी फिलहाल जो डोमेन है प्रीवियस ईयर का वो बहुत कम है, बिकॉज एक ही बार ये हुआ है कि सर दोबारा होगा, लेकिन ये डोमेन धीरे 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 बढ़ता जाएगा। आपके पास बहुत सुनहरा मौका है कि आप पिछले साल के पेपर्स जो होंगे उनको भी हम साथ साथ तैयारी यहाँ पे कर लेंगे प्यारे बच्चों। तो ये था आपका सिलेबस कोर मैथ्स का जो आपको समझ में आया होगा। अब हम बात करने वाले हैं Applied Maths के उन टॉपिक्स की। कौन से टॉपिक्स की? सिर्फ उन टॉपिक्स की जो एक्स्ट्रा हैं, जो आपको इसके अंदर नहीं पढ़ने। सेक्शन ए के अंदर आपने देख लिए वो सारे टॉपिक आपको पढ़ने हैं, जी सर पढ़ने हैं। उसके अलावा ऐसे कौन से टॉपिक हैं जो कोर मैथ्स के अंदर नहीं है लेकिन Applied Maths के अंदर हैं? आओ देखते हैं ना, घबराते क्यों हो, घबराते बहुत जल्दी हो। आओ जी, तो मैं लिख देता हूं इसके अंदर, ये वो टॉपिक्स हैं भाई, ये वो टॉपिक्स हैं ओनली फॉर Applied Mathematics. ये वो टॉपिक्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ Applied Mathematics के लिए ही होंगे, ठीक है ना। तो कौन से हैं सर वो? Numbers, quantify, quantification and numerical application, जैसे कॉन्ग्रुएंसी अर्थमेटिक, इसके अंदर आता है modulus of an integer, apply arithmetic operation using modular arithmetic rules, फिर ये congruence modulo, define congruence modulo, ये आपने एलिगेशंस एंड मिक्सचर्स, ये टॉपिक जो बच्चे के, जो बच्चा इसको ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहा होगा वो इससे फैमिलियर होगा कि हाँ यार ये टॉपिक हमारी बुक में, कोर बुक में है। तो ये टॉपिक आपके CUET के अंदर भी बच्चों आएंगे। उसके बाद numerical problem, boats and stream, pipes and cistern, partnership, numerical inequalities, फिर एक यूनिट आपकी पूरी की पूरी इंडेक्स नंबर, जो कॉमर्स रिलेटेड ज़्यादा सब्जेक्ट्स होते हैं इसके अंदर, index number, special type of average जिसको बोलते हैं आप। और उसके बाद आ जाती है बात पॉपुलेशन, सैंपल, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो, इंडेक्स नंबर बेसिकली। या हम पैरामीटर और स्टैटिक्स की ज़्यादा बात करते हैं इसके अंदर। सेंट्रल लिमिट थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, आप इसकी बात कर सकते हो यहाँ पे।
टाइम सीरीज। तो ये आपके वो टॉपिक्स हैं जो अप्लाइड मैथ्स की बेसिक एनसीईआरटी की किताब में है कि हर ये वो CUET के टॉपिक भी रहेंगे जो आप अप्लाइड मैथ्स के अंदर पढ़ रहे हो। जो बच्चे ये मैथ्स नहीं पढ़ रहे हैं वो सारे के सारे कोर मैथ्स पढ़ रहे हैं। अब समझ में आ गया कोर मैथ्स और अप्लाइड मैथ्स के बीच क्या फर्क है। अब खुद समझ में आ रहा है कि जो हम किताब पढ़ रहे हैं बारहवीं के अंदर उसके अंदर अगर ये टॉपिक्स हैं तो we are a student of core mathematics, sorry applied mathematics, और अगर ये नहीं है तो कोर मैथ्स ऑब्वियसली, ठीक है, ओके। और ये लास्ट में है फाइनेंशियल Mathematics. तो ये एक्स्ट्रा जो टॉपिक्स हैं ये अप्लाइड मैथ्स के बच्चों को करने पड़ेंगे। तो उम्मीद करता हूं बच्चों आपको बात समझ में आई कि CUET क्या है, मैथ्स के लिए इसका सिलेबस क्या है, इसका एग्जाम पैटर्न क्या है। और मैं एक बात आपको और बता दूं टॉपिक शुरू करने से पहले, इसके बाद मैं आपको दो तीन टॉपिक पढ़ा देता हूं। एक बात हम आपके साथ और कर लेते हैं, वो ये है कि इसके अंदर जो मैथ्स होता है ना, इसके अंदर ऐसा नहीं होता कि बच्चे को अगर मान लो पंद्रह क्वेश्चंस यहाँ से आए और पच्चीस क्वेश्चंस यहाँ से आए, चालीस क्वेश्चन है, चालीस से चालीस क्वेश्चन, नहीं भाई, पेपर मुश्किल आता है तो सबके लिए आता है, आसान आता है तो सबके लिए आता है। परसेंटेज का सिस्टम नहीं है, परसेंटाइल का सिस्टम है। लाइक अगर पेपर मुश्किल आया है तो सब सबको आपको वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं जो सच में आपको आते हैं और उन चीजों के ऊपर नहीं जाना जो आपको बिल्कुल भी आपको पता ही नहीं है, तुक्के नहीं मारने। परसेंटाइल सिस्टम का मतलब है अगर बीस क्वेश्चन भी हद मार के बच्चे के सही हो जाते हैं तो ऐसा भी हो सकता है कि वही टॉपर हो, हो सकता है और किसी बच्चे के बीस क्वेश्चन सही ना हो, तो उस बच्चे का फिर जो परसेंटाइल है वो हंड्रेड परसेंटाइल माना जाएगा, चाहे टोटल में कितने क्वेश्चन थे, चालीस क्वेश्चन। तो उम्मीद करता हूं आपको ये परसेंटेज और परसेंटाइल वाली बात भी क्लियर हुई होगी। अब स्टार्ट करते हैं कोई एक टॉपिक जिसके बेसिस पे आप देख सकते हो कि जो चीजें मैं पढ़ा रहा हूं वो आप कितना कनेक्ट कर पा रहे हो, कितना आपको समझ में आ रहा है, और वो सीबीएसई बोर्ड से जो पढ़ाई होती है उससे कितना डिफरेंट होता है, कितने उस चीजों में फर्क होता है, इसके ऊपर आप इस चीज को देख सकते हो भैया। आ जाइए स्टार्ट करते हैं। चलिए बच्चों, तो सारी चीजें हम लोगों ने डिस्कस करी, क्या होने वाला है, क्या पैटर्न है। अब हम कुछ एक टॉपिक क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं, और कंसर्न मेन मेरा ये है कि मैं आपको ये समझा पाऊं कि एग्जाम अप्रोच और बोर्ड अप्रोच में डिफरेंस क्या है, क्या दो अलग-अलग चीजें हैं जिससे मैं अपना टाइम बचाऊंगा, क्योंकि टाइम तो मेरे पास लिमिटेड है, उतने ही टाइम में मुझे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस करने हैं और क्या बोलते हैं टाइम बहुत ही कम है। अगर मैं इसको पूरा क्वेश्चन को सॉल्व करने बैठूंगा तो भैया मुझे लगेगा बहुत ज्यादा समय, और समय अपने पास नहीं है। तो क्या करा जाए, देखो अगर एक नॉर्मली आपको ये क्वेश्चन दिया जाए, हालांकि मैट्रिसेस टॉपिक सबको आता होगा ये मैं मान के चल रहा हूं, बिकॉज पूरा साल सेशन खत्म होने को है, मैट्रिसेस तो सबने चैप्टर नंबर थ्री पहला ही चैप्टर पढ़ा होता है स्कूल के अंदर, ठीक है। <clears throat> तो अगर नॉर्मली हम इस चीज को करते हैं बच्चे, तो हम करेंगे पहले ए को ए से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक, जिसको आप ए स्क्वायर बोलते हो, जिसको आप ऐसे लिखेंगे one three two four into one two three four, हम आप इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ये रो इस कॉलम से मल्टीप्लाई होती है, यू ऑल नो। तो वन इंटू वन कितना आएगा, वन।
plus two into three कितना आएगा सिक्स, फिर आएगा two plus eight, first row second column, फिर second row three into one three plus twelve and then second row second column. अगर इसको कंसेप्चुअली आपको समझना है तो फिर उसके ऊपर हम बात करेंगे, जब हम चैप्टर वाइज पढ़ेंगे तो हम पूरा पढ़ेंगे मैट्रिक्स के अंदर मैट्रिक्स होता कहाँ है, ऑर्डर क्या होता है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या होता है, सारी चीज़ें। अगर किसी को <clears throat> किसी को वैसे मुझे उम्मीद है नहीं, बट अगर किसी को कंफ्यूजन होगी कि ये मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है तो भैया फिर हम इसको जब पढ़ेंगे प्रॉपर तरीके से तो हम सारा दोबारा करेंगे। फिलहाल मैं आपको सिर्फ जो चीज़ बताना चाह रहा हूँ वो ये कि डिफरेंस क्या है अप्रोच का, अप्रोच का डिफरेंस, ठीक। तो ये होगा three into two six plus sixteen which is equals to seven ten fifteen twenty two. Getting my point? अब आपको क्या करना पड़ेगा, चार आपके पास ऑप्शंस हैं, आपको चारों ऑप्शंस में इसको डाल के वैल्यू एलएचएस को डाल के और चेक करना पड़ेगा किसकी वैल्यू जीरो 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 आ रही है, जो कि छोटा काम नहीं है। जैसे कि मैं इसके लिए अगर चेक करूं तो सेवन, ये ए स्क्वायर है ना, seven ten fifteen twenty two, okay, minus three A, minus three का मतलब माइनस थ्री यहाँ पर, और ए क्या है वन टू थ्री, सॉरी हाँ वन टू थ्री फोर, और फिर उसके बाद क्या प्लस सेवन, आई मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स वन जीरो जीरो वन। इसको पूरा का पूरा सॉल्व करूंगा बच्चे, इसको सॉल्व करूंगा, इसमें सॉल्व, इसमें सॉल्व, इसमें सॉल्व, और जिसमें सॉल्व करने पर जीरो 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 आ गया वो हमारा सही आंसर होगा। लेकिन सर ये तो बहुत लंबा क्वेश्चन है, इसमें तो फिर हम एक ही कर पाएंगे। क्या कोई आपके पास छोटा तरीका है? जी हाँ, मेरे पास एक बहुत ही छोटा तरीका है इसके लिए, बहुत ही ज़्यादा छोटा तरीका। समझें? आओ समझते हैं। क्या आपको पता है ट्रेस ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है? ट्रेस पता है? नहीं पता, कोई बात नहीं। Sum of, sum of diagonal elements, ठीक। जो डायगोनल के एलिमेंट्स हैं इनके सम को क्या बोलते हैं? ट्रेस बोलते हैं भाई। तो यहां पर ये कितना आया ट्रेस ऑफ ए? पांच आया। क्या आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए पता है? जी हाँ सर पता है। कितना होगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए का मतलब होता है इन दोनों मैट्रिक्स, इन दोनों एलिमेंट्स का multiplication, like A B C D की अगर हम बात करें और मेरे पास ये ए मैट्रिक्स है, तो अगर मैं इसकी डिटर्मिनेंट की बात करूं तो वो होता है A D minus B C. Okay, so it is four minus six, four minus six which is equal to minus two. Okay, अब मैं आपको एक बात बताऊं, एक होती है करेक्टरिस्टिक इक्वेशन। क्या होती है भाई? करेक्टरिस्टिक इक्वेशन, और वो क्या होती है? वो होती है A square minus trace of A into A plus determinant of A into I equals to O. ये हमेशा इस कंडीशन को क्या करती है? सेटिस्फाई करती है। ये हमेशा इस कंडीशन को सेटिस्फाई करती है। अब चेक करो क्या आपका जो ये क्वेश्चन था इसके अकॉर्डिंग कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या बनेगी? तो बनेगी ए स्क्वायर माइनस ट्रेस कितना था भाई? फाइव ए, ट्रेस की जगह पे क्या लिखेंगे? फाइव, और डिटर्मिनेंट कितना था? माइनस टू, साथ में आई इक्वल टू ओ। कहानी समाप्त। जी भैया कहानी समाप्त हो गई है। अच्छा अबे तो बहुत शानदार है। कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन नंबर ए। कितना समय बचा। तो ये होती है कॉम्पिटिटिव अप्रोच, जहां पर अपने को बहुत ज्यादा कैलकुलेशंस नहीं करनी होती और एक नॉर्मल तरीके से हम इसको चल के, एक बहुत शॉर्ट तरीके से चल के टीचर आपको गाइड करता है कि हाँ ऐसी ऐसी हम इंटीग्रेशन के अंदर, डिफरेंशिएशन के अंदर, कॉन्टिन्यूटी के अंदर बहुत सारी ऐसी ट्रिक्स बना लेते हैं भैया, जिसमें हम क्वेश्चन फटाफट फटाफट कर लेते हैं और यही आपको हेल्प करता है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। प्यारे बच्चों अगर आपको ये समझ में आया है तो हम एक क्वेश्चन इसके ऊपर और करते हैं। करेंगे ट्राई मेरे साथ? आओ करते हैं। ये तुम बताओ, ये तो आपको याद हो गई ना पूरी की पूरी बात। इसको ब्रह्मास्त्र करके आप लिख सकते हो, बहुत काम की चीज है। A square minus trace of A plus determinant of A into I equal to क्या आएगा हमेशा? ओ, ओ मीन्स नल मैट्रिक्स। अब आप बताओ इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। सर देखो सबसे पहले अपने को क्या निकालना होता है? ट्रेस ऑफ ए। क्या निकालना होता है भाई? Trace of A. ट्रेस का मतलब डायगोनल एलिमेंट्स का सम कितना आएगा? सेवन आएगा। बहुत बढ़िया सर। फिर हमें क्या करना होता है? Determinant of A. Determinant of A कितना होता है? डिटर्मिनेंट ऑफ होता है इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन, that is ten minus seven, कितना आया? It is three. Sir equation क्या थी? इक्वेशन थी A square minus trace of A into A plus determinant of A into I equal to O. A square minus trace of A का मतलब है seven A plus determinant of A का मतलब है थ्री आई इक्वल टू कितना? ओ। चेक करो कोई ऑप्शन मैच कर रहा है क्या? जी सर बिल्कुल मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर बी। बाकियों भी अपने को काम करने की जरूरत ही नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चंस की हम बात करते हैं, ऐसी ट्रिक्स की हम बात करते हैं पूरे के पूरे सिलेबस में जब हम इसको पढ़ते हैं। प्यारे बच्चों एक क्वेश्चन और देख लेते हैं या एक कॉन्सेप्ट और देख लेते हैं। चलो कॉन्सेप्ट ही देख लेते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन देखो, आप लोगों ने पढ़ा होगा, चैप्टर नंबर वन का है concept, equivalence relation. Equivalence relation क्या होता है सर? इक्विवेलेंस रिलेशन क्या होता है? जब कोई रिलेशन रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों होती है तब वो रिलेशन कैसी रिलेशन होती है? इक्विवेलेंस रिलेशन होती है। पढ़ा है? नहीं पढ़ा?
हम पढ़ाएंगे, चिंता क्यों। फिलहाल हम बात कर रहे हैं कि number of, maximum number of equivalence relation कितनी बन सकती हैं, maximum number of equivalence relation कितनी बन सकती हैं, उसका कोई तरीका है क्या? तो बोर्ड के अकॉर्डिंग आप जो पढ़ते हो उसमें कोई तरीका नहीं आपके पास, आप खाली बना बना के देखते हो, जितनी बन गई सर बन गई। अपने पास यहाँ पे एक तरीका है, लेकिन उससे पहले मैं आपको सारे ही फॉर्मूले बता देता हूँ, ध्यान से समझना। मैंने एक रिलेशन को डिफाइन किया, R is a relation on A. On A का मतलब होता है आर जो रिलेशन है वो ए सेट से ए सेट पे जा रही है। ओके, वही बात जी, पहला सेट भी ए है, पीछे वाला सेट भी ए है। अगर सेट ए के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, एन है, कार्डिनलिटी ऑफ ए जिसको बोलते हो या बोलते हो इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स ही नहीं, वो कितने हैं अगर एन है, तो इसके अंदर टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस कितनी बनती हैं, ये सारी बातें आपको लिखनी है। ये एक एक नंबर में, मतलब सॉरी, ये छोटे छोटे क्वेश्चंस में आपके पास आ जाती हैं, एक एक नंबर में आपके पास बोर्ड में भी आ सकती है भाई, ठीक है, लेकिन CUET के लिए तो अपने को रटना पड़ेगा ये सब। Total number of relations, total number of relations on A या फ्रॉम ऑन ए, ये होगा टू की पावर एन स्क्वायर। हालांकि जब हम प्रॉपर डिटेल चैप्टर पढ़ेंगे तो उसके अंदर हम समझेंगे कि ये टू की पावर एन स्क्वायर भी कैसे आया। हालांकि लास्ट में आपको याद ही करना पड़ेगा, क्योंकि आपको ऑब्वियसली चीजों को याद रखना है, दिमाग में रखना है, स्टोरेज में रखना है, लेकिन कैसे आया उसका मेथड भी हम लोग अच्छे से इसके ऊपर बात करेंगे, कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात। टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस कितनी है, टू की पावर एन स्क्वायर। अगर मैं आपसे पूछ लूं total number of reflexive relations कितनी है, तो आपका जवाब होगा टू की power n square minus n. और अगर हम आपके लिए पूछ लें, आपसे पूछ लें total number of symmetric relations कितनी होंगी, total number of symmetric relations कितनी होंगी, तो उसका आंसर होगा टू की power n square plus n by two. ये कुछ चीजें हम देखेंगे धीरे धीरे जिनके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। एक चीज आपको और इंटरेस्टिंग सिखाता हूं, आओ देखो समझो। अगर किसी सेट ए के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, एन एलिमेंट्स हैं, ठीक, एन हो गया नंबर ऑफ एलिमेंट्स, उसके अंदर एक ही एलिमेंट है, मान लेते हैं एक बार के लिए, कितने एलिमेंट है, एक ही एलिमेंट है, तो एक को एक के अंदर इक्विवेलेंस रिलेशन भी कितनी बनती है, एक ही बनती है, कितनी बनती है, एक ही बनती है। सर अगर सेट के अंदर दो एलिमेंट हैं, सुनना ये, ये प्रॉपर मेथड एक बार समझना, जहां पर आपने खत्म किया था उसी को दोबारा लिख दीजिए, ठीक है सर, फिर इन दोनों को ऐड कर दीजिए, कितना होगा टू। तो अगर दो एलिमेंट्स हैं सेट के अंदर तो इक्विवेलेंस रिलेशन भी कितनी बनती है, दो। जहां पे खत्म किया था वहीं से शुरुआत करिए, टू पे ख़त्म किया था, टू से शुरुआत करिए, इन दोनों को ऐड करिए, कितना आएगा? तीन, इन दोनों को ऐड करिए कितना आएगा? पाँच। तो पाँच इक्विवेलेंस रिलेशन बनती हैं अगर सेट के अंदर कितने एलिमेंट हैं? तीन। अगर ए सेट के अंदर एलिमेंट है ए बी सी, और मैं आपसे पूछूँ कित-, कितनी इक्विवेलेंस रिलेशन बन सकती हैं, तो उसका आंसर कितना होगा? मैक्सिमम कितनी इक्विवेलेंस रिलेशन बन सकते हैं, तो उसका आंसर कितना होगा? फाइव। ठीक, सर आगे बढ़ो। अगर चार होंगी, जहाँ खत्म किया था वहीं शुरू कर लीजिए, पाँच प्लस दो कितना आएगा? सात, सात प्लस तीन कितना आएगा? दस, दस प्लस पाँच कितना आएगा? पंद्रह। अच्छा, तो अगर ए सेट के अंदर कितने एलिमेंट हो, अगर ए सेट के अंदर चार एलिमेंट हो, अल्फा बीटा गामा थीटा, ठीक है ना, तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशन कितनी बनती है? पंद्रह बनती हैं। ऐसे ही पांच के लिए आप जा सकते हो, पंद्रह, पंद्रह प्लस पाँच बीस, इन दोनों को ऐड कर दीजिए सत्ताईस, इन दोनों को ऐड कर दीजिए थर्टी सेवन, इन दोनों को ऐड कर दीजिए फिफ्टी टू। तो ये जो मेरे पास जो पिछला वाला क्वेश्चन मैंने आपको दिया था, इसका आंसर कितना हो गया? फिफ्टीन, क्योंकि इसके अंदर कितने एलिमेंट थे सेट ए के अंदर? चार, चार में मैक्सिमम, मैक्सिमम इक्विवेलेंस रिलेशन कितनी बनती है? पंद्रह। तो ऐसी चीजें होती हैं बेटा। और एक आध एग्जाम्पल और चाहिए? लो यार, बहुत सारे हैं अपने पास, बहुत बड़ा सिलेबस है ट्वेल्थ का। उसके बाद अगर आप बात कर लेते हो फंक्शंस की, तो फंक्शंस के अंदर भी हम बात कर सकते हैं number of total number of functions कितने बनेंगे, उसके बाद total number of one one functions कितने बनेंगे, total number of onto functions कितने बनेंगे, total number of bijective functions कितने बनेंगे। ये सारे फॉर्मूलाज हैं जिनके ऊपर हम बात करेंगे, और उसके अलावा फिर बाइनरी ऑपरेशन और सारी चीज़ें तो हैं ही हैं। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को पिक्चर दिमाग में क्लियर हुई होगी कि क्यों हमें इसके लिए एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत है, क्यों हमें मेंटोर की ज़रूरत पड़ेगी, क्यों हमें गाइडेंस की ज़रूरत पड़ेगी, और जितना अच्छा टाइम हम इसके अंदर स्पेंड कर लेंगे, इन्वेस्ट कर लेंगे, मैं तो कहूँगा उतने अच्छे कॉलेज में हम पहुंच सकते हैं। CUET एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है उन बच्चों के लिए जिनको लग रहा है कि हम एंट्रेंस दे के अपने आप को प्रूव करेंगे और उसके बेसिस पे हम कॉलेज सेलेक्ट करेंगे। बहुत बढ़िया बढ़िया कॉलेजेस हैं नॉर्थ कैंपस के अंदर, दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर और, और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, जिनको आप अच्छे मेरिट स्कोर लाकर, अच्छे ग्रेड स्कोर लाकर अचीव कर सकते हो। उन कॉलेजेस में पहुंचने का आप लोग अपना सपना है, एडमिशन ले सकते हो भाई। तो ये था आज का आपका पूरा का पूरा सेशन जिसके अंदर हमने CUET क्या होता है, मैथ्स के, मैथ्स का सिलेबस क्या है, मैथ्स का पैटर्न क्या है, और उसके अंदर सिलेबस के अंदर पार्ट्स क्या हैं, क्या एक्स्ट्रा चीज़ें आपको पढ़नी है, क्या कम चीज़ें आपको पढ़नी है, और जो कॉम्पिटिटिव का अप्रोच होता है वो सीबीएसई के अप्रोच से अलग कैसे होता है, वो सारी हमने बातें करी। कोई भी अगर आपको इसके अंदर दिक्कत, परेशानी, डाउट, संकट, दुविधा, कुछ भी परेशानी हो अगर, कमेंट सेक्शन में नीचे बताइए, हम उसका जवाब देंगे। Success Mantra की तरफ से ये एक इनिशिएटिव है बच्चों को, ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को बताना कि CUET क्या है और आपको इसकी कैसे प्रिपरेशन करनी चाहिए। Thank you.